Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Gents half sweater, full sweater, jacket, cardigan, कोटी, girls sweater, baby sweater, cap, blanket आदि में बन के देखिए बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आया है। ये देखिए, ये हमारे पैटर्न का फ्रंट साइड है और ये देखिए, ये हमारे पैटर्न का बैक साइड है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने थ्री के मल्टीपल में फंदे डालने हैं और प्लस हमने टू फंदे एक्स्ट्रा डालने हैं। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो। अब पैटर्न की फर्स्ट रो में देखिए, पहला फंदा उतारेंगे और फ्रंट साइड से फर्स्ट रो को हमने सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए, ये फ्रंट साइड से हमारे पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से सेकंड रो। अब रॉन्ग साइड से सेकंड रो देखिए, पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से हमने सेकंड रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। पूरे पैटर्न में हमने बैक साइड से यही प्रोसेस रिपीट करना है। ये देखिए, रॉन्ग साइड से हमारे पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो। अब थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, ये पहला फंदा उतार लेना है। अब देखिए नेक्स्ट इन फंदों को देखिए सीधी साइड से हम ऐसे बिना बुने उतार लेंगे राइट नीडल में, इस तरीके से उतारे। फिर इनको ऐसे लेफ्ट नीडल में वापस तीनों फंदों को शिफ्ट करेंगे। ये देखिए, अब इन तीनों फंदों को एक साथ बुनेंगे और तीन फंदे बना लेंगे। तो ऐसे बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे और देखिए तीन से हमें तीन ही फंदे बना लेने। एक हो गया, दूसरा फंदा देखिए ऐसे सिलाई में धागा लपेट के और तीसरा फंदा हम इन तीनों फंदों को एक बार बुनेंगे इस तरीके से। ये देखिए अब इन तीनों फंदों को स्लिप कर देंगे। अब देखिए नेक्स्ट हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। सीधी साइड से देखिए ऐसे इस फंदे को उतारेंगे। अब देखिए नेक्स्ट इन दोनों फंदों को भी उतार लेंगे ऐसे। फिर इन तीनों फंदों को देखिए इस तरीके से लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे। फिर इन तीन से तीन फंदे बना लेंगे, एक, दो और फिर तीन। नेक्स्ट यही प्रोसेस रिपीट होगा। तीनों फंदों को ऐसे उतारेंगे सीधी साइड से सिलाई डाल के इस तरीके से। तीनों फंदों को हमने लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करना है, फिर एक साथ बुन लेना है। ये देखिए तीन से हमें तीन फंदे बना लेने हैं। फिर इन तीनों फंदों को ऐसे सीधी साइड से सिलाई डाल के एक एक करके उतारेंगे। फिर ऐसे पलटा के देखिए इस तरीके से पलटा के लेफ्ट नीडल में शिफ्ट कर देंगे। फिर इन तीनों फंदों को एक साथ बुन लेंगे। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से फोर्थ रो। अब फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और देखिए रॉन्ग साइड से हमने फोर्थ रो को सेकंड रो की तरह उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए ये फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और फ्रंट साइड से हमने फिफ्थ रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है।
ये देखिए फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से सिक्स रो। अब सिक्स रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से हमने सिक्स रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। सेवन्थ रो को हमने फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। यही छह सिलाइयों का पैटर्न हमने बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ subscribe करना ना भूलें। Thank you.